हेलो दोस्तों स्वाबत है आपको हमारा अट्येक एंट्यूटियल चैनल में आज हम बात करेंगे फेस्बुक पे फॉलो का जो आप्शन होता है उस आप्शन को हटाते कैसे हैं पहदी वारे वीडियो में मैंने बताया था कि फेस्बुक में एड्फरेंट की जगा फॉलो का आप्शन कैसे लाते हैं तो चलिए सुरू करते हैं इस वीडियो को चलते हैं हमारे मोबाल स्क्रेंट पर आपको दिखाते हैं कि फेस्बुक में एड्फरेंट का आप्शन फीज से वापस से कैसे लाते हैं फॉलो अप्शन हटा कर एड्फरेंट का जो आप्शन है उसको व करते हैं और पोफायल को चेक करते हैं पहले कि यहां सी जाएंगे थीवर पे अब देख सकते हैं मेरा फॉल OPS लगा हुआ है पादिक को मेरी इसे डिखेंगी तो हम इस फॉलु आपसन को हटाएंग' गहां वापस से देखते कैसे करते तो हम बैगा जाते हैं मैं यह ओपर जो त्री डॉटस दिख रहा है आपको मैंने मार्क क्या हॉआ है उस त्री डॉटस पर आपको क्लिक करना है तो चलिए कर लेते हैं पहले हम three dots पर click करता है और यहां से हम जाएंगे settings पर यहां को दिख रहा है settings का option है settings पर जाएंगे settings में जाने के बाद सबसे पहला option जो है how people can find and contact you पहला option जो है दिख रहा है आपको तो हमाँ click करता है ओपर option है who can send you friend request सबसे उपर यह है आपको पहली नज़र आजाएगा यहां पर click करते हैं click करने के बाद यहां दो option दिखेंगे आपको पहला है everyone दूसरा friends of friends आपको everyone set कर देना है यह वाला option और फिर ब्याक आजाना है आपको दूसरा option दिखेगा यहां पर settings में followers and public content पहले वाला settings जो है उसकी दो यहां पो दो option दिखेंगे public and friends सबसे उपर दो option दिखेगा public and friends यह आपको friends पे set कर देना है friends पे set कर दे के बाद आपका काम हो चुका है अब आपको बैक आजाना है बैक आने के बाद हम profile को चेक करते हैं दुबारा से यहां से जाते हैं view as पर यहां refresh करते हैं page को यह दिखिए अब देख सेकते हैं यहां से हमारा follow का जो option था वह हट चुका है सिम्पल सा step से बस दो सेटिंग्स करने हैं आपको और आपका काम हो जाएगा तो आपने देखा कि यहां Facebook में जो accident का option है normal होता है सबका वापस दा चुका है follow का option हट चुका है तो ऐसे ही अप follow का option लगा भी सकते हैं अगर आप कभी बिए आपको follow